और अगर आपको बेस्ट इन क्लास Performance के साथ साथ बेस्ट इन क्लास Mileage भी चाहिए। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ best bike in India for mileage and performance. क्या है ना कि कुछ लोगों को बेस्ट इन क्लास Performance चाहिए होता है और कुछ लोगों को बेस्ट इन क्लास Mileage चाहिए होता है। बट क्या हुआ कि अगर आप लोगों को दोनों भी चाहिए, मीन्स कि आपको बेस्ट इन क्लास Performance तो चाहिए ही, बट साथ में बेस्ट इन क्लास Mileage भी चाहिए, तो स्पेशली आपके लिए मैंने ये वीडियो में ऐसी बेस्ट बाइक्स को इंक्लूड किया है जिनका Mileage तो अच्छा है ही, बट उनकी इंजन की Performance भी बहुत ही अच्छी है। अक्टूबर में फेस्टिव सीजन चालू होने की वजह से शोरूम में बहुत अच्छे ऑफर्स मिल रहे हैं, जिनको आप लोग एक बार चेकआउट करना मत भूलिएगा। और हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन कि ये वीडियो में से कौन सी बाइक आपको पसंद आई या फिर कौन सी बाइक आप लेना चाहोगे, ये मुझे नीचे comment करके बता देना। तो चलिए ज्यादा टाइम वेट नहीं करते एंड स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो नंबर 10 पे है TVS Raider 125। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक 125 सीसी की कैटेगरी में बहुत ही अच्छे इंजन Performance के साथ साथ अच्छे Mileage भी डिलीवर करती है। रेडर 125 में आपको ऑल न्यू 124.8 सीसी का air and oil cool engine मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.2 bhp का एंड 11.2 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर 5 गियर्स है और ये इंजन Mileage डिलीवर करता है 55 से लेकर 60 के एमपीएल के बीच में। इसका इंजन रिफाइंड है और स्मूथ भी है। राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए बाइक कंफर्टेबल है। Drum brake and disc brake दोनों का भी ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाएगा और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर एसबीटी ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। इसका लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and thirteen thousand से लेकर one lakh and twenty six thousand के बीच में। रेडर में आपको राइडिंग मोड्स भी मिल जाएंगे, जिसकी वजह से आप बेटर Mileage अचीव कर सकते हो और इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। यस, छोटे मोटे बिल्ड क्वालिटी के इश्यूज है ये बाइक के अंदर, नहीं तो ये बाइक बहुत ही अच्छा चॉइस है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर 9 पे है होंडा SP 125। ये एक Mileage बाइक है और ये बाइक Mileage के लिए तो बेस्ट है ही, बट इसके इंजन की Performance भी अच्छी है। SP 125 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर वन लाख एंड थ्री थाउजेंड से लेकर वन लाख एंड एट थाउजेंड के बीच में। Drum brake and disc brake दोनों के भी ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाएंगे और बाइक का वेट है 117 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर सीबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। सिटी ट्रैफिक में चलाना और हैंडल करना ये बाइक को बहुत ही ईजी है। इसमें आपको 124 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.72 bhp का एंड 10.9 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर 5 गियर्स है और ये इंजन Mileage डिलीवर करता है 65 से लेकर 70 के एमपीएल के बीच में। सीट इसकी बड़ी है और स्पेशियस है और बाइक का लुक भी बहुत ही अच्छा है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर 8 पे है यामाहा FZS वर्जन 4। ये बाइक एक स्ट्रीट बाइक है और ये बाइक के इंजन में आपको ओके Performance भी मिल जाएगी।
और साथ में माइलेज भी ठीक है। एफ में आपको 149 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 12.2 bhp का and 13.3 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेके 48 के एमपीएल के बीच में। राइडिंग पोजीशन इसकी कंफर्टेबल है एंड सीट हाइट भी लो है। एफ जी एस वर्जन 4 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and forty three thousand से लेकर one lakh and fifty five thousand के बीच में। फ्रंट एंड रियर दोनों में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगा और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर सिंगल चैनल एबीएस के साथ साथ ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिल जाएगा। इसका वेट है 136 केजीज का और अब से आपको इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर थोड़ा सा बड़ा मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छी डिटेल भी प्रोवाइड करता है। अगर आपको एक स्क्रैम्बलर लुक वाली बाइक चाहिए तो आप एफ जी एक्स के लिए भी जा सकते हो, बट उसका प्राइस थोड़ा सा हाई है। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर सात पे है बजाज पल्सर एन वन सिक्सटी। ये एक स्ट्रीट बाइक है और पल्सर्स तो पहले से ही इंडियन मार्केट में अपनी अच्छी परफॉर्मेंस के वजह से फेमस है, बट एन वन सिक्सटी में आपको अच्छी परफॉर्मेंस के साथ साथ अच्छा माइलेज भी मिल जाएगा। एन वन सिक्सटी में आपको ऑल न्यू 164.82 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 15.68 bhp का एंड 14.65 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेके 47 के एमपीएल के बीच में। एन वन सिक्सटी का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and fifty four thousand से लेकर one lakh and sixty four thousand के बीच में। बाइक का वेट है 154 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। सिटिंग पोजीशन इसकी अच्छी है और इसके अंदर आपको मिक्स इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी डिटेल्स भी प्रोवाइड करता है, बट इसके अंदर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर छह पे है होंडा एक्स ब्लेड। ये एक कम्यूटर बाइक है और अच्छे माइलेज के साथ साथ इसके अंदर आपको थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस भी मिल जाएगी। एक्सब्लेड में आपको 162.71 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 13.67 bhp का एंड 14.7 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है आराम से 48 से लेकर 50 के एमपीएल के बीच में। इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है और इंजन स्मूथ भी है। इसका वेट है 144 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। एक्सब्लेड का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and forty two thousand से लेकर one lakh and forty eight thousand के बीच में। बाइक की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप होंडा यूनिकॉर्न के लिए जा सकते हो, या फिर सेम इंजन के साथ आपको अभी न्यूली लॉन्च एस बी वन सिक्सटी भी मिल जाएगी, आप उसके लिए भी जा सकते हो। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर पाँच पे है बजाज पल्सर एफ टू फिफ्टी। ये एक स्ट्रीट बाइक है और एक 250 सीसी की कैटेगरी में अगर आपको अच्छा इंजन और आपको अच्छा माइलेज चाहिए तो ये बाइक बहुत ही अच्छा चॉइस है। पल्सर 250 में आपको दो मॉडल्स मिल जाएंगे, एक है एन टू फिफ्टी और दूसरा है एफ टू फिफ्टी।
दोनों भी बाइक्स का ऑन रोड प्राइस कुछ ऐसे है one lakh and seventy one thousand से लेकर one lakh and eighty five thousand के बीच में। दोनों भी बाइक्स में आपको कुछ मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे और दोनों में आपको सेम इंजन मिल जाएगा, लाइक 249 सीसी का ऑयल कूल इंजन जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.1 bhp का एंड 21.5 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 34 से लेके 36 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन की रिफाइनमेंट सही है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी ठीक है। बाइक का वेट है 162 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर चार पे है हीरो एक्सपल्स 204V। ये एक एडीवी बाइक है और न्यू फोर वॉल्व वाले इंजन की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है और ये इंजन माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है। एक्सपल्स का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy nine thousand से लेकर one lakh and ninety thousand के बीच में। एक्सपल्स में आपको ऑल न्यू 199.6 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 18.8 bhp का एंड 17.35 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 40 से लेके 42 के एमपीएल के बीच में। बाइक का वेट है 158 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है बट इसकी सीट हाइट बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। एक्सपल्स का वेट है 159 केजीज का और इसके सस्पेंशन का सेटअप भी बहुत ही अच्छा है जिससे आपको एक कंफर्टेबल राइड मिलेगी। तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर तीन पे है TVS Apache 204V। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक के इंजन की परफॉर्मेंस तो अच्छी है ही, बट राइडिंग मोड्स के जरिए आप इसके इंजन से अच्छा माइलेज भी ले सकते हो। अपाची 204V में आपको 197.75 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.54 bhp का एंड 17.25 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 38 से लेके 40 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है और इंजन की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है। अपाची का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and sixty five thousand से लेकर one lakh and seventy five thousand के बीच में। इसमें आपको राइडिंग मोड्स भी मिल जाएंगे और साथ में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। अपाची का वेट है 152 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो नंबर दो पे है होंडा हॉर्नेट 2.0। ये एक कम्यूटर बाइक है और अच्छे एंड बड़े इंजन के साथ साथ आपको इसके अंदर अच्छा माइलेज भी मिल जाएगा, तो एक सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। हॉर्नेट में आपको 184.4 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 17.03 bhp का एंड 16.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेके 46 के एमपीएल के बीच में। ये इंजन स्मूथ है एंड लॉन्ग लास्टिंग भी है, प्लस सिटिंग पोजीशन कंफर्टेबल है एंड सीट हाइट भी लो है। बाइक की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और लेटेस्ट फीचर्स भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। हॉर्नेट का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and sixty five thousand से लेकर one lakh and sixty eight thousand के बीच में। बाइक का वेट है 142 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा।
तो चलिए अभी नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं। तो फाइनली नंबर एक पर है यामाहा MT-15 version 2। ये एक नेकेड स्पोर्ट बाइक है और अगर आपको बेस्ट इन क्लास परफॉर्मेंस के साथ साथ बेस्ट इन क्लास माइलेज भी चाहिए तो MT-15 आपके लिए बहुत ही सही चॉइस है। MT-15 को चलाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है क्योंकि इसके इंजन की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है और ब्रेकिंग भी बेस्ट इन क्लास है। इसमें आपको 155 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 18.1 bhp का एंड 14.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 45 से लेके 50 के एमपीएल के बीच में। जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही बोला कि ये इंजन की performance low, mid and top range में बहुत ही अच्छी है और इंजन स्मूथ भी है। सिटिंग पोजीशन इसकी अच्छी है and bike is very comfortable. MT-15 में आपको फीचर्स भी बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं और बाइक का वेट है 141 केजीज का। साथ में आपकी सेफ्टी के लिए आपको इसके अंदर ड्यूअल चैनल ABS के साथ साथ ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिल जाता है, which is really good. So guys that's it from my side. अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा किसी भी बाइक से रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मैसेज कर सकते हो। Thank you so much guys for watching. Bye bye and congratulation for your new bike.